हेलो एवरीवन, राधे राधे, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अभी बज रहे हैं रात के आठ। तो आज जो है ना पूरा wardrobe बन चुका है, आपको मैं पूरा दिखाऊंगी। तो सबसे पहले करते हैं हम लोग इस कमरे की पूरी सफाई। wardrobe बनने में इतना ज़्यादा घर फैल गया है ना, मैं आपको क्या बताऊं। खासकर ये कमरा तो बहुत ही ज़्यादा गंदा है। रोज़ इसको साफ़ करती थी, फिर भी आज बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। आज रात में ही जो है ना इस कमरे को मुझे पूरा साफ़ करना है, क्योंकि आज है बुधवार और कल है गुरुवार। तो गुरुवार के दिन जो है ना हम हमारी साफ़ सफाई जो है ना हम लोग नहीं करते, इसीलिए जो है ना मैं रात में ही गुट गई हूँ सारी साफ़ सफाई करने के लिए। और अभी समथिंग साढ़े आठ नौ बजे का टाइम होगा। हमने घर का जो खाना पीना जो है ना हम लोगों का हो चुका था, उसके बाद जो है ना हमने काम करना शुरू किया था। तो बस यहाँ पर झाड़ू लगाया है। झाड़ू लगाने के बाद जो है ना सारा सबको जो है ना सबसे पहले सूखे कपड़े से पोंछा, क्योंकि धूल बहुत ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा। और इस तरह का जो झाड़ू लेकर आई हूँ ना, पहले तो मुझे ठीक लग रहा था, लेकिन जब मैंने दो चार बार इसको यूज़ किया ना, वो लंबा वाला झाड़ू मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। अगर आप लेने की सोच रहे हो ना, मत लेना, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी ठीक नहीं लगा। उससे तो बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन आपको मार्केट में मिल जाएंगे, इसीलिए मैंने बता दिया, क्योंकि मैंने तो ले लिया है मूर्खता में, आप मत लेना। उसके बाद जो है ना मैंने पंडित जी ने जो है ना मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प की, क्योंकि कुछ जगह ऐसा होता है ना कि अपने हाथ ही नहीं पहुँचते हैं, तो उन्होंने फ़ैन वगैरह साफ़ किए और जो भारी भारी सामान होता है उन्होंने उठवाया, मैं तो नहीं उठा सकती थी। तो बहुत ज़्यादा हम दोनों ने मिलकर जो है ना पूरा कमरा जो है ना रात भर में एकदम क्लीन कर लिया था। तीन से चार घंटे हमें इस कमरे को साफ़ करने में लग गई थी, क्योंकि जब लकड़ी का काम होता है ना तो बुरादा जो है ना पूरी दीवारों पर चिपक जाता है। शायद आपको दिख भी रहा हो थोड़ा बहुत, क्योंकि पूरी दीवारें जो है ना एकदम गंदी हो चुकी हैं। अगर आप wardrobe बनवाना बनवाने की अगर सोच रहे हैं ना तो घर में पेंट होने से पहले बनवाएं। देखिए हम जे हमने जब इस घर का पेंट करवाया था तो हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं था कि हम इस तरह से लकड़ी का काम करवाने वाले हैं, लेकिन जब ज़रूरत महसूस हुई तब हमने करवाया है। तो अगर आपका घर नया है तो आप पहले फर्नीचर का काम करवाएं, उसके बाद पेंट करवाएं। तो पेंट बहुत गंदा हो गया था, क्योंकि जो हल्का हल्का बुरा था ना पूरा उसके ऊपर चढ़ गया था, तो हाथ से तो वो साफ़ हो ही नहीं रहा था। उसके बाद मैंने गीला कपड़ा किया है और गीले कपड़े से पूरे कमरे को जो है ना इस तरह से पोंछा है, क्योंकि ये पोंछने वाला वो पेंट है, पता नहीं इसको कौन क्या बोलते हैं, पता नहीं। इस पेंट को आप धो सकते हो। तो पूरा गीले कपड़े से मैंने इसको अच्छे से पोंछा, तब जाकर जो है ना पूरे घर में अच्छी सी चमक आई है। और wardrobe बनने की खुशी इतनी ज़्यादा थी कि मतलब मैं आधी रात में जो है ना सब काम करने में बड़ी एनर्जी के साथ जो है ना जुट गई। मुझे बिल्कुल एहसास नहीं हुआ। वैसे रात में ना मैं आपसे कहती हूँ ना आठ बजे के बाद मुझसे काम ही नहीं होता है, लेकिन आज मेरे अंदर बहुत ज़्यादा एनर्जी थी। छोटी छोटी खुशियाँ होती है ना, बहुत ज़्यादा खुशियाँ देती है। जब भी मैं आपसे कहती भी हूँ कि आप किसी बड़ी खुशी का कभी इंतज़ार मत करना, जो जितना मिल रहा है ना, जो छोटी छोटी खुशियाँ हैं ना, ये सबसे ज़्यादा सुख देती हैं। किसी बड़ी खुशी के इंतज़ार में बिल्कुल मत बैठे रहो कि ऐसा होगा तब हम बहुत खुश होंगे। हम तो छोटी छोटी खुशियों में ही बहुत खुश हो जाते हैं। और आज मैं खुश बहुत थी, मेरी एनर्जी देखकर जो है ना आप लोग समझ सकते होंगे। ये सारी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं ना बहुत खुश दे, बहुत ज़्यादा सुख देती हैं, अच्छा लगता है। देखिए हर इंसान के अपने सपने होते हैं, मेरे बहुत बड़े बड़े सपने नहीं हैं, छोटे छोटे से सपने हैं कि ये ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। हाँ ऐसा होता है कि इच्छाओं पर जो है ना हमारा ज़ोर नहीं होता, जितना मिलता है इंसान को उतना कम लगता है। लेकिन मेरे लिए छोटी छोटी खुशियाँ जो है ना बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। तो बस हम दोनों ने जितना जैसी सोच मेरी है ना बिल्कुल वैसी ही पंडित जी की सोच है। उनके लिए भी छोटी छोटी खुशियाँ जो है ना बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। हम इस छोटी छोटी खुशियों में ही बहुत खुश हो जाते हैं। तो बस उन्होंने भी देखी किस तरह से उन्होंने ड्रेसिंग पकड़ रखी है, क्योंकि डर लगता है ना कि हाथ से कहीं छूट ना जाए, तो उन्होंने पकड़ रखी है। और मैंने पूरा पूरा घर और इसमें जो है ना ड्रेसिंग इसी में कमरे में रखी थी तो पूरी गंदी हो गई थी, तो उसको भी जो है ना मैंने पूरा गीले कपड़े से अच्छे से पोंछा है। और दीवालों पर जो है ना इस तरह से चढ़ चढ़ के जो है ना मैंने उसको पूरा साफ़ किया है, जब जाके जो है ना पूरा कमरा चमचमा गया। पूरे कमरे को साफ़ करते करते यकीन मानिए ग्यारह बज गए थे, तो पता ही नहीं चला खुशी में इतने ही जोश पता नहीं कहाँ से आ गया है। और कल जो है ना बिल्कुल काम नहीं करना था, तो आज ही रात में जो है ना मुझे पूरा कमरा साफ़ करके जो है ना इसमें सामान भी लगाना है, क्योंकि कल से जो है ना दूसरा काम स्टार्ट होने वाला है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी। तो ये देखिए, ये बनवाई है हमने लकड़ी की पूरी अलमारी, जिसे wardrobe भी कहते हैं। तो इस तरह की है ये। तो पूरा नीचे से लेकर एकदम ऊपर तक, मतलब छत तक जो है ना पूरा इसको कवर करवाया है, ताकि अच्छे से जो है ना पूरा स्टोरेज रहे। क्योंकि ये काम जो है ना आप सबको पता है बार बार नहीं हो पाते, एक बार करवाने में तो हालत ख़राब हो जाती है। तो इसीलिए जो है ना मैंने ऊपर तक बनवाया। वैसे विचार था कि आधा ही बनवाते हैं, लेकिन किस काफ़ी सारे सजेशन मुझे बताए थे कि आप दीदी ऊपर तक बनवाना, इसलिए जो है ना हमने इसको पूरा ऊपर तक बनवाया है। तो बड़ी बड़ी दो अलमारियाँ हैं, एक पंडित जी की एक मेरी। <laughs> तो इस तरह से जो है ना सारा सामान जो है ना इसके अंदर हमारा आ जाएगा। एक में जो है ना मैंने चूड़ी वाला जो बैंगल बॉक्स होता है ना वो लगवा लिया है, ताकि देखिए गृहस्थी में बहुत सारा सामान होता है।
और ख़ासकर लेडीज़ों का बहुत ज़्यादा सामान होता है, इसलिए इस एक में मैंने बनवा लिया और दूसरे में कोई भी अपना छोटा मोटा सामान आप रख सकते हैं। तो इस तरह से जो है ना, अभी जो है ना मैं इसको बहुत अच्छे से नहीं लगाऊँगी क्योंकि अभी इससे केवल मुझे इसमें सामान रखना है ताकि जो मेरा नया सामान है वो बिल्कुल भी धूल उसको ना लगे, इसलिए ऐसे ही भरने वाली हूँ उसको। और ये दूसरा वाला सेम ऐसा ही है, एक जैसा ही डिज़ाइन है, ये पंडित जी का इसमें लॉक लगा था तो खुल नहीं रहा था मुझसे। तो इस देखिए इस तरह का ही ये दूसरा वाला। तो एक जैसे दो wardrobe जो है ना हमने बनवा लिए हैं, काफ़ी स्पेसियस हमारे लिए तो मुझे ऐसा लगता है पर्याप्त है, हमारा सबका सामान इसमें आ जाएगा। तो इसी तरह से इसमें जो है ना दो ड्रॉर बने हैं ताकि पंडित जी जो है ना अपनी फाइलें वगैरह और बहुत सारे छोटे मोटे सामान होते हैं वो सब कुछ रख जाएगा, उनके कपड़े वगैरह भी जिसमें जो है ना आराम से जो है ना बन जाएंगे। साइड में जो है ना हमने एक शोकेस टाइप का बनवाया है जिसमें कोई भी आप जो सजाने वजाने वाला सामान है ना रख सकते हैं। तो ऐसा ही मैंने एकदम नेट पे एकदम सर्च किया था तो मुझे ये डिज़ाइन बहुत अच्छा लगा, तो इसके साथ जो है ना मैंने बनवाया। और आजकल वुडन और वाइट कलर का कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा चल रहा है। मुझे बहुत सारे लोगों ने सजेशन भी किया था मेरे सब्सक्राइबर ने, लेकिन वुडन कलर एकदम कॉमन कलर हो गया, इसलिए मैंने जो है ना इसमें ग्रीन ग्रे कलर चुना है, जो कि बनने के बाद मुझे तो अच्छा लग रहा है। बाकी आप लोग मुझे बताना कि आपको ये कलर कैसा लगा। ग्रीन ग्रे कलर है, थोड़ा सा अलग सा लगा, यूनिक सा लगा, इसलिए जो है ना मैंने इसको चुना है। थोड़ा सा लगवाया है, बहुत ज़्यादा नहीं लगवाया है, ताकि दो कलर में जो जब कॉम्बिनेशन बनता है ना तो अच्छा लगता है। ये साइड में जो है ना एक स्टोरेज भी है जिसमें अभी थोड़ा सा काम बाकी है, पकड़ने वाला कुंदा वगैरह नहीं लगा था तो बस वो लगना बाकी है। साइड में जो है ना इस तरह के बॉक्स बन गए हैं, इसमें आप अपना कोई भी छोटा मोटा सामान रख सकते हैं, बेड साइड टेबल भी इसे जो है ना कह सकते हैं। तो अभी जो हम लोगों ने जो है ना बेड नहीं बनवाया क्योंकि बेड हमारा जो है ना बहुत अच्छी कंडीशन में है, उसको बनवाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि देखिए काम चल रहा है, फिर क्यों फालतू का खर्चा करना है। और स्टोरेज की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, इस वजह से जो है ना मैंने ये लकड़ी की अलमारी जो है ना बनवाई है। तो पूरा लुक जो है ना मैं आपको इस तरह से दिखा रही हूँ, देखिए इस तरह का है पूरा ये। तो केवल फर्नीचर लगवाने से ही जो है ना आपके घर में एक बहुत अच्छा लुक आ जाता है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है। तो इसकी रेट अगर आप पूछोगे तो मैं आपको एक छोटा मोटा आइडिया जो है ना बता दूंगी, अगर आपको इंटरेस्टेड हो तो मैं आपको कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर दूंगी। तो इस तरह का है ये और काफ़ी महंगा पड़ता है। मैं तो आपको यही सलाह दूंगी जब आप घर बनवाएं तो अलमारियाँ उसमें ज़रूर निकलवाएं क्योंकि थोड़ा सा बजट में जाना आ जाता है। देखिए जिन लोगों का बजट है उन लोगों के लिए तो ठीक है, लेकिन जिनका ज़्यादा बजट नहीं है वो बेचारे पिस जाते हैं। तो हमेशा कोई भी काम करे हमेशा अपने बजट में रहकर हमें जो है ना शुरुआत से करना चाहिए। तो बस हमारा जितना बजट है उतना ही उतना जो है ना हम लोग काम करवा रहे हैं। बहुत ज़्यादा मतलब फर्नीचर से अपना घर नहीं भर रहे हैं। बेड हमारा बहुत अच्छी कंडीशन में है, काफ़ी अच्छा चलेगा अभी, उसको हटाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो उसको भी जो है ना हमने एक नया लुक देकर जो है ना इस कमरे में सेट करने वाले हैं, वो जो कि मैं एक दो वीडियो में आप देख ही लोगे। मैं कहाँ आपसे कुछ छुपाती हूँ, जो भी होता है सब कुछ आप लोगों के साथ जो है ना बड़े प्रेम से जो है ना शेयर करती हूँ और आप भी उस चीज़ को जो है ना बहुत प्रेम से जो है ना सराहते हैं, दीदी ऐसा करवाना, बहुत मतलब प्रेम जो है ना।
आपके कमेंट्स के थ्रू जो है ना मुझे मिलता रहता है और सच में अच्छा लगता है। ऐसा लगता है आप लोग जो है ना मेरी फैमिली का एक हिस्सा हो। और अभी जो है ना बहुत इसको बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज़ नहीं कर रही हूँ, केवल सामान जो है ना लगा रही हूँ। तो ये जो है ना मेरी सारी भारी भारी साड़ियाँ हैं और बस इस तरह से जो है ना मैंने पूरा नीचे लगा दिया है। कोई भी नई चीज़ जब आपके घर में बनती है ना तो उसको सजाने का आनंद ही कुछ अलग होता है। हर औरत से पूछ लीजिए, जब उसके यहाँ कोई नई चीज़ बनती है ना तो बड़े शौक़ से जो है ना वो उस चीज़ को सजाती है। तो बस वही हाल जो है ना मेरे मन का है आज। तो बड़े शौक़ से जो है ना इस अलमारी को मैंने सजाया है। पहले जो है ना आप लोगों ने शायद मेरी जर्नी देखी भी होगी, एक लोहे की अलमारी थी हमारी और तीनों के कपड़े जो है ना उसी में हम लोग एडजस्ट करते थे। तो बहुत दिक्कत तो बहुत होती थी, लेकिन मैंने ली नहीं थी। चाहती तो ले सकती थी, लेकिन किराए के घर में मैं बहुत ज़्यादा सामान बढ़ाना नहीं चाहती थी। देखिए, किराए के घर एक अलग चीज़ होती है और अपना घर एक अलग चीज़ होती है। तो यहाँ जो है ना हम जो भी लेंगे वो हमारे हमेशा के लिए जो है ना हमारे घर में स्थिर रहेगा। लेकिन किराए का घर बदलता रहता है, फिर सामान आप बार बार बदलो तो वो चीज़ें जो है ना मुझे लगता है कहीं ना कहीं वेस्ट ऑफ मनी होती है। तो बस यही था, तो एडजस्ट जैसा था वैसे एडजस्ट कर लिया। अब जो है ना अपना घर हो गया है, तो इसी हिसाब से जो है ना सुविधाएँ हो रही हैं। और बाकी आप लोग मुझे बताना कमेंट बॉक्स में आपको ये अलमारी कैसी लगी है, इसका कलर कॉम्बिनेशन आपको कैसा लगा है। आपके सारे कमेंट्स का जो है ना मैं बेसब्री से इंतज़ार करने वाली हूँ। अच्छा लगता है जब कोई हमारी पसंद को भी पसंद करे, उसे सराहे तो अच्छा लगता है। बाकी मैंने देखिए जो भी बनवाया है बहुत दिल से बनवाया है और हर इंसान, हर औरत की ख्वाहिश होती है वो अपने घर में जो भी करे ना बहुत दिल से करती है। बस वीडियो का यही एंड करूँगी, मिलूँगी आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय श्री राधे, राधे राधे। और साथ के साथ जो है ना मैंने पंडित जी की अलमारी भी जो है ना लगा दी थी। और इस समय जो है ना बारह या एक बजे का टाइम होगा, बहुत टाइम <laughs> चला गया, पता ही नहीं चला कि मतलब कैसे टाइम बीत गया। यहाँ पर जो है ना अपना बेड वगैरह हम लोगों ने सेट कर दिया, क्योंकि हॉल में जो है ना अभी हम लोग सो रहे थे तो बहुत ज़्यादा ठंड हो रही थी, तो रात में जो है ना बेड वगैरह सेट किया। क्योंकि जब काम कर रहे हो ना तो फुल एनर्जी आ जाती है, तो फटाफट जो है ना जितना काम हो सकता था रात में ही हमने पूरा काम निपटाया। और आधी रात में जो है ना हम लोग पूरे फ्री हुए हैं। इतनी ज़्यादा एनर्जी, इतनी ज़्यादा खुशी थी इस काम करने की, बहुत ज़्यादा। मिलेंगे आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। जय श्री राधे, राधे राधे।